चिकित्सा स्थान में हमारा 23 नंबर चैप्टर है, शोफ चिकित्सा करके लिखा। तो सबसे पहले तीन नंबर श्लोक में देखिए षडविधो, जो हमारा शोथ जो बताया गया शोफ है वो छह प्रकार का होता है। हिंदी में आप देखेंगे वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, विषजन्य ऐसे करके लिखा। मतलब जो हमने छह प्रकार का है वो तो पहले पढ़ लिया, लेकिन सर्वसर, फिर आगे है सर्वसर पंचविधम। सर्वसर जो रोग फैल रहा है पूरी बॉडी में वो पांच प्रकार का, वात, पित्त, कफ, सन्निपातज और विषजन्य होता है। फिर हमारा इसमें बताए गए हैं देखिए पांच नंबर श्लोक में कि अगर वातज शोथ है तो कैसा होगा, पित्तज शोथ है तो कैसा, तो बोलते हैं वातज शवथु अरुण, अरुण वर्ण का कृष्ण होगा। और फिर इसी तरह नेक्स्ट है पित्तज शवथु, इसी लाइन में वो पित्त रक्त वर्ण का मृदु शीघ्र अनुसारी वर्ड को आप हाईलाइट कर सकते हैं। जो पित्तज शोथ होता है, पित्तज शोथ, वो शीघ्र बढ़ने वाला होता है, शीघ्र फैलेगा। फिर इसी लाइन में श्लेष्म शवथु पांडु शुक्लो स्निग्धो कठिन शीतो मंद अनुसारी को आपने हाईलाइट किया। कफ वाला धीरे धीरे फैलने वाला होता है, तो कफ वाला मंद अनुसारी, पित्त वाला शीघ्र अनुसारी करके बोला है। फिर थर्ड लाइन में लास्ट की तरफ बोला विष निमित्तस्तु गरो गरोपयोगात दुष्ट तोय सेवनात्, यानी विषजन्य जो शोथ होता है वो हमारा क्यों हो रहा है, अगर आप गर विष का प्रयोग करते हो या दूषित जल का सेवन करते हो उसकी वजह से। और फिर ये श्लोक है जो पांच नंबर, उसकी फिफ्थ लाइन में देखना लास्ट की तरफ थोड़ा, स तु मृदो क्षिप्रो उत्थानो अवलंबी चलो अचलो वह दहा पाक राग प्रायश्च भवति। मतलब विषजन्य जो पहले विष के लिए बोला कि विष जो हमें शोथ होता है स्वेलिंग वो क्यों होगी, उसके रीजन बता दिए पहले, फिर बता दिया अब ये शोथ होता कैसा है, तो मृदु होगा, शीघ्र उत्थानो, क्षिप्र उत्थानो सॉरी शीघ्र उत्पन्न होने वाला, अवलंबी है, चल भी हो सकता है अचल भी, दहा पाक राग ये सब होता है उसमें। नेक्स्ट इसमें हमारा बताते हैं देखिए छह नंबर श्लोक में क्या लिखा, दोषाश्वयतु ऊर्ध्वम ही कुर्यात आमाशय संस्थिता। शोथ हमारी बॉडी में कहाँ होगा ये किस पे डिपेंड करता है, जहाँ पे दोष रुकेंगे जाके। तो यहाँ पे क्या बोलते हैं कि अगर हमारे जो आमाशय में स्थित दोष हैं, दोष आमाशय में जाके स्थित हो गए हैं और प्रकोपित है, तो ऊर्ध्व भाग में शोथ होगा बॉडी के। पक्वाशयस्था मध्य, अगर पक्वाशय में दोष स्थित है तो बॉडी के मध्यम पार्ट में स्वेलिंग होगी। और वर्च स्थान गतस्तु अध, मलाशय में वर्च स्थान में अगर दोष स्थित हो गए हैं तो अधो भाग में शोथ उत्पन्न करते हैं।
एट नंबर श्लोक में देखना, अर्ध अंगे अरिष्ट भूतश्च को आपने हाई अंडरलाइन किया, सॉरी। फिर यहाँ पे है कि ऊर्ध्वम परिसर्पति, यानी जो अर्धांग है या नीचे से ऊपर की ओर फैलने वाला शोथ क्या बोला, अच्छा नहीं होता ऐसा बोलते हैं, अरिष्ट भूता है। फिर इसके बाद श्वास, पिपासा, दौर्बल्य, ज्वर, छर्दी, अरोचक, हिक्का, अतिसार का शून, ये इसके क्या बोले हैं, शोथ है जो उसके क्या क्या उपद्रव यानी कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं। पेज के बॉटम पर लिखिए यहाँ पे शोथ उपद्रव करके, शोथ उपद्रव, इसमें लिखिए छर्दी श्वासो, ये चरक Samhita में हम पढ़ चुके हैं। शोथ के उपद्रव में लिखिए छर्दी श्वासो अरुचि तृष्णा, छर्दी श्वासो अरुचि तृष्णा, ज्वर अतिसार एवच, ज्वर अतिसार एवच, सप्तको अयम सदौर्बल्य, सप्तको अयम सदौर्बल्य शोथोपद्रव संग्रह। या आप इसको श्लोक आपने किया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया तो ये न, आपको याद तो होने चाहिए शोथ के उपद्रव कौन से हैं। तो छर्दी श्वासो अरुचि तृष्णा ज्वर अतिसार एवच सप्तको अयम सदौर्बल्य शोथो उपद्रव संग्रह। ऐसे आप यही लिख लीजिए, चरक और एरो करके लिखना सात। चरक ने तो शोथ के उपद्रव सात बोले हैं। फिर लिखिए sushruta, sushruta एरो करके लिख लीजिए सेवन प्लस टू, सात प्लस दो, दो कौन से ब्रैकेट में लिखना, हिक्का और कास। sushruta भी वो चरक वाले ही बोलते हैं सात तो, लेकिन दो उन्होंने और ऐड कर दिए हिक्का और कास को। तो शोथ के उपद्रव चरक ने सात, sushruta ने नौ बताए। नेक्स्ट है हमारा दस नंबर श्लोक, आप हिंदी में ही अंडरलाइन करेंगे इसको। जो शोथ के पेशेंट है उन सभी रोगियों को खट्टे यानी अम्ल द्रव्य है, लवण है, दधी है, गुड़ है, वसा है, पय यानी दूध, तेल, घी, घी जो पिष्ट अन्न है, गुरु द्रव्य एक तरीके से उनका त्याग कर देना चाहिए। फिर लिखा है ग्यारह नंबर श्लोक में आप अंडरलाइन करना, तत्र वातश्वथु त्रैवृत एरंड तेलम वा मासम अर्ध मासम वा पायेत, यानी वातज शोथ है अगर किसी को तो उसको त्रैवृत स्नेह जो है वो, या फिर एरंड तेल, एरंड स्नेह जो है उसका एक मास या पंद्रह जो दिन है उस तक सेवन करने को बोला। नय गोद्रादि कषायम सिद्धम सर्पी पित्त शथु, पित्त शथु में आप शीतल द्रव्य दोगे ना तो न्यायगोद्रादि जो द्रव्य हैं उनसे सिद्ध घृत पिलाना है पेशेंट को। और आरगवदादि सिद्धम सर्पी श्लेष्म शवथु, कफज जो शोथ है उसमें आरगवदादि से सिद्ध घी देना है पेशेंट को। सन्निपाते शवथु स्नुही क्षीर पात्रम द्वादश भी अम्ल पात्रे, यानी सन्निपातज शोथ में जो स्नुही है, स्नुही क्षीर आपने क्या करना है, और द्वादश अभी यानी बारह आड़क जो आंजी है उसके साथ दंती और दरवंती का कल कैसे मिला के सिद्ध करके घी देना है। और विष निमित्ते कल्पेशु प्रतिकार, और विषजन्य शोथ में जो कल्प स्थान है उसमें वर्णित कर दिया, ऐसा करने को बोला है। नेक्स्ट है हमारा बारह नंबर श्लोक में, ट्वेल्व नंबर श्लोक, इसको आप हिंदी में देखिए, हिंदी में थर्ड लाइन में बिल्कुल मिड में लिखा हुआ है, नवयास लोहो जो है उसका प्रतिदिन मधु के साथ सेवन करने को बोला। फिर जो हमारी सिक्स्थ लाइन है इसमें देखना, हिंदी में ही सिक्स्थ लाइन, गुड़ के साथ हरितकी का सेवन करने को बोला है। आप पेज के बॉटम पर लिख दीजिए गुड़ हरितकी, गुड़ हरितकी, और लिखिए अर्श, अर्श उदर वातरक्त प्लस शोथ। अर्श में भी गुड़ हरितकी का प्रयोग कराते हैं, उदर रोगों में भी, वात रक्त में भी, और अब यहाँ पे शोथ में भी आया है। और पेज के टॉप पर आप लिखिए नवयास लोहो। नवयास लोहो का अगर आपसे जो है वो रोगाधिकार पूछा जाए तो आपको क्या बताना है, लिखिए sushruta अनुसार, sushruta एरो करके लिख लीजिए प्रमेह पीड़िका। sushruta ने प्रमेह पीड़िका में, हमने आपको पहले भी बताया है कि स्पेसिफिक एक एक ऑप्शन आपको टिक करना पड़े तो आप प्रमेह पीड़िका को करेंगे। वैसे अगर ऑप्शन में प्रमेह भी है, प्रमेह पीड़िका भी है और बोथ करके है तो दोनों हो जाएगा फिर। तो sushruta ने प्रमेह पीड़िका में, चरक ने पांडु में रोगाधिकार बताया है नवयास लोह का, और काश्यप ने शोथ में। नवयास लोह, चरक ने जो है वो पांडु, sushruta ने प्रमेह पीड़िका और काश्यप ने शोथ। बाकी जो नवयास लोह है उसका अनुपान मधु और सर्पी लिख लीजिए। नवयास लोह का अनुपान मधु और सर्पी। राइट पेज पे ये जो हिंदी लिखी हुई है बारह नंबर श्लोक की, इसमें आप देखना ऊपर से सिक्स्थ लाइन जो है, इसमें लास्ट की तरफ क्या लिखा, दोषों के अनुसार तीक्ष्ण विरेचन और आस्थापन बस्तियों का पुनः पुनः प्रयोग, स्नेहन स्वेदन और उपनाह करने को बोला गया है। फिर लास्ट है तेरह नंबर श्लोक में, पिष्ट अन्नम अम्लम लवणानि मद्यम मृदम दिवा स्वप्नम जांगलम च स्त्रियो घृतम तेल उपयोग गुरुणी शोफम जिघासु परिवर्जित। यानी शोथ का अगर कोई नाश चाहता है कोई व्यक्ति, रोगी कोई, तो उसको पिष्ट अन्न, लवण द्रव्य या अम्ल द्रव्य हैं जो मद्य है, दिन में सोना या फिर अनूप जीवों का मांस यानी अजांगला, स्त्री प्रसंग, घृत, तेल, दुग्ध यानी भारी पदार्थ इनका त्याग कर देना चाहिए, ऐसा बोला है। तो ये हमारा ट्वेंटी थ्री नंबर जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है।